तो मूवी के शुरुआत में हम देखते हैं कि कैरिसा नाम की औरत शैतान के वश में होती है और कैरिसा का हस्पन जैकॉब जो की लोगों के अंदर से शैतान को निकालने का काम करता है वो कैरिसा के अंदर से शैतान को निकालने की कोशिश कर रहा होता है तभी करिशा जैकॉब से मदद मांगती है लेकिन वो शैतान करिशा को छोड़ने को तयार नहीं होता बहुत कोशिश के बाद वो शैतान बाहर आता है और फिर गायब हो जाता है सुभा जैकॉब का भतीजा लियाम घर पे आता है जहां करिशा उसे बताती है कि जैकॉब वर्क्शाप में है तभी लियाम करिशा के हाथ के बैंडेजेस को देखता है जिसके बाद लियाम वर्क्शाप के लिए निकल जाता है लियाम जैकॉब से मिलता है, जहां लियाम जैकॉब को एटली के बारे में बताता है, जो लियाम की गर्फ्रेंड है, जिसके बाद लियाम जैकॉब से करिसा के बारे में पूछता है, जहां जैकॉब उसे बताता है, करिसा को फिर से किसी शैतान ने अपने वश में किया था, और ये बार-बार होता है, जैसे वो चीजें कैरिसा को अपनी तरफ खीचती हो, जिसके बाद हम एटली को देखते हैं, जो एक क्लब में DJ होती है, जहां लियाम उससे मिलने आता है, जिसके बाद सभी इंजॉय करने लगते हैं, तभी एटली किसी अंजान शक्ती को एक आदमी से दूसरे आदमी में जाते हुए देखती है, जिसके बाद एटली अपने पास किसी को आते हुए देखती है, जो कि एक शैतान होता है, जिसके बाद वो अचानक से गायब हो जाता है तभी एटली लियम और अपने दो दोस्त नेडिनी और ओरायन के साथ बैठी होती है जहां एटली सब को बताती है कि वो शैतानों को देख सकती है जहां लियम उससे पूछता है कि ये सब कब शुरू हुआ जिस पर एटली उससे बताती है कि जब वो 6 साल की थी उसने अपने पिता के अंदर एक शैतान को देखा जिसने उसकी मा की जान ले ली तब से वो शैतानों को देख सकती है लेकिन इस बार जैसे उस शैतान को पता था कि एटली उससे देख सकती है तभी लियम उससे बताता है कि उसके अंकल भी शैतानों को देख सकते हैं और उनका एक क्लीनिक है जहां लियम अपने अंकल के साथ मिलकर लोगों के अंदर से शैतान को बाहर निकालने का काम करता है जिसके बाद लियम एटेली से कहता है कि उसे उसके अंकल से मिलना चाहिए सुभा एटली नेडिनी के साथ लियाम के अंकल से मिलने जाती है जहां एटली जैकॉब से पूछती है कि उन्होंने सबसे पहले किसके अंदर से शैतान को बाहर निकाला था जहां जैकॉब बताता है कि जैकॉब ने सबसे पहले अपनी वाइफ की फ्रेंड एंजला के अंदर से शैतान को बाहर निकाला था तभी हम फ्लैश बैक में देखते हैं जहां एंजला कुरसी से बंदी होती है जैकॉब उससे पूछ रहा होता है कि ये किसका शरीर है जिसके बाद वो शैतान अपने रूप में आने लगता है तभी जैकॉब बार बार उसी सवाल को दोराता है जिसके बाद एंजला कहती है कि ये एंजला का शरीर है जिस पर Liam और Jacob वहां से क्लिनिक के लिए निकल जाते हैं क्लिनिक पहुँचते ही Jacob देखता है कि कोई आद्मी गुसे में क्लिनिक से बहार आता है जिस पर Jacob अपनी receptionist से पूचता है कि वो कौन था तभी वो उसे बताती है कि उसका नाव Martin है और वो यहां किसी पुझारी को ठूझ रहा था जिस्पर Receptionist ने उसे मना कर दिया कि यहां पर कोई भी पुझारी नहीं रहता जिसके बाद हम हेलन और डेमियन को देखते हैं जहां हेलन जैकॉब को बताती है कि डेमियन ने अपने दोस्त को मारने की कोशिश की जिस पर जैकॉब डेमियन से चैर पे लेटने को कहता है और डेमियन के हाथ बांदेता है जिसके बाद Jacob Damien से पूछता है कि ये किसका शरीर है Jacob बार-बार सवाल को दोराता है तभी हम Damien के मुह में उस सैतान को देखते हैं Jacob सवाल पूछता है लेकिन वो सैतान Damien को जवाब नहीं देने देता जिस पर Helen गुसा हो जाती है और Damien को धमकी देकर पूछती है कि ये किसका शरीर है जिस पर Damien कहता है कि ये उसका शरीर है तभी Jacob उस सैतान को बाहर निकालता है लेकिन वो सैतान Jacob के अंदर चला जाता है तभी Liam Helen और Damien को बाहर छोडता है जिसके बाद Jacob क्लीनिक के पीछे वाली जगह में जाता है जहां वो अपना Master Exorcism करता है और उस सैतान को वापस नर्क भेज देता है तभी Martin की वाइफ Nancy Jacob को कॉल करती है जहां वो कहती है कि आपने Larse family के बारे में तो सुना ही होगा जहां husband ने शैतान की पूजा की और अपने पूरे परिवार को मार कर खुद भी मर गया जिस पर Jacob कहता है कि वो एक भयानक गटना थी तभी Nancy बताती है कि वो और Martin अभी उसी घर में रह रहे हैं और उन्हें मदद चाहिए Jacob उन्हें क्लीनिक पे बुलाता है लेकिन Nancy Jacob को अपने घर आने के लिए रिक्वेस्ट करती है जिस पर Jacob कहता है कि वो कल दो पहर लंज के बाद आ जाएगा जिसके बाद हम देखते हैं कि राक में एटली की नीन खुल जाती है जहां वो देखती है कि नेडनी दिवार के सामने अजीब हरकतें कर रही है एटली उसे आवाज लगाती है तभी हम इधर नेडनी को देखते हैं जो अपने रूम में होती है और एटली की आवाज से जाग जाती है तभी इधर एटली देखती है कि वो नेडिनी नहीं बलकि एक शैतान है और दिवार पे लिख रही होती है कि death is here तभी लियाम भी बाहर आ जाता है जिसके बाद वो शैतान एटली को पीछे की तरफ फेकता है लेकिन तभी लियाम एटली को पकड़ लेता है और इधर नेडिनी ये देखकर excited हो जाती है कि एटली उड़ रही थी जिसके बाद जेकॉब लियाम को call करता है और बताता है कि नैंसी की घर की हालक बिगड़ गई है जिसके बाद सभी नैंसी के घर पे पहुँचते हैं जहां जेकॉब चब को बताता है कि कुछ देर पहले मार्टिन ने नैंसी से खुद को बानने के लिए कहा जिसके बाद सब घर के अंदर जाते हैं जहां ओरायन डर जाता है और बाहर जाने की कोशिश करता है लेकिन सारे दर्वाजे अपने आप ही लोख हो जाते हैं जिसके बाद नेड़नी और ओरायन नीचे रुखने का फैसला करते हैं और बाकी सब उपर मार्टिन के कमरे की जाता है तभी जैकॉब नीचे की चीजों को हटाता है जहां एक स्टार का सिंबल बना होता है और उस पर लिखा होता है अकामेना जो की एक सैतान का नाम है जिसके बाद जैकॉब सबको अंदर बुलाता है तभी अचानक कोई ताकत एटली को अलमारी में खीच लेती है जहां एटली अंदर एक शैतान को देखती है जो एटली के तरफ बढ़ता है तभी जैकॉब अलमारी खोल देता है जिसके बाद जैकॉब मार्टिन के सैतान से उसका नाम पूछता है जिस पर वो शैतान निकल कर ऊपर चला जाता है तभी जैकॉब एटली को बताता है कि उसने जो शैतान का सामना नहीं किया जिस पर जैकॉब कहता है कि उसे फुल एग्जोसिजम करना होगा क्यूंकि सायद से घर के पहले उनर ने उस स्टार सिंबल के जरिए किसी एक्यामैना नाम के शैतान को इस दुनिया का रास्ता दिखाया तभी इधर हम देखते हैं कि एक शैतान ने नेडिनी ओरायन को मारने लगती है और अचानक से होश में आ जाती है जिसके बाद नेडिनी बाकी के लोगों को ओरायन के बारे में बताती है जिस पर लियाम और एटली ओरायन को देखने जाते हैं जहां एक शैतान ने ओरायन को वश्मे किया होता है तभी लियाम ओरायन क वो जीजस के लॉकेट से टच करता है, जिस पर वो शैतान ओरायन से बाहर आ जाता है, तभी लियाम नैंसी की चीक सुनता है, और दोनों वापस से उसी रूम में जाते हैं, जहां जैकॉब हवा में होता है, और उसका मुँ बंध होता है, और नैंसी के अंदर वही मार्टिम माला शैतान होता है, तभी लियाम जैकॉब से अपना नाम कहने को कहता है, जिस पर जैकॉब मुश्किल से अपना नाम कहता है, जिसके बाद जैकॉब नीचे आ जाता है, तभी नैंसी हवा में उड़ने लगती है, जिस पर जैकॉब लियाम से मार्टिम को खोलने के लिए क अफुर लेकिन, तभी नैंसीोऀास होलिष्ट कीजला जाती है। जिसके बाद जैकॉब सब को बताता है कि उस शैतान ने उनका यूज किया उस रूम से आजाद होने के लिए जिस पर जैकॉब उनसे कहता है कि वो उस शैतान को ढून लेगा तब ही लियम कहता है कि वो सब मिलकर ढूनेंगे जिसके बाद सीन चेंज होता है जहां नेडनी और और एटली भी जेकॉब और लियम के साथ काम करने लगे हैं तभी एक क्लाइंट का कॉल आता है और ये लोग उसके लिए निकल जाते हैं और मुवी यहीं पे खतम हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैन